तो हेलो फ्रेंड्स, फिर से एक नई वीडियो में आप लोगों का स्वागत है। तो फ्रेंड्स, आज की इस वीडियो में हम लोग डिस्कशन करने वाले हैं हिंद चीन में राष्ट्रवादी आंदोलन, जो कि history यानी कि itihas चैप्टर का थ्री, ये तीसरा चैप्टर है, ठीक है। यह कक्षा दस के लिए एनसीईआरटी न्यू पैटर्न पर आधारित है, जिसमें कि मैं आप लोगों को पैंतीस अति महत्वपूर्ण वस्तुनिष्ठ प्रश्न इस वीडियो में डिस्कशन करने वाला हूं। यदि इस वीडियो में से आप लोगों ने दोस्तों बीस प्रश्नों का जवाब दे दिया तो इसका मतलब ये है कि आप लोगों को तैयारी ठीक चल रहा है। अगर आप लोग बीस प्रश्न से कम का आंसर दे रहे हैं ना, तो इसका मतलब ये समझ लीजिए कि आपका तैयारी संपूर्ण रूप से अच्छे से नहीं चल रहा है। तो ध्यानपूर्वक देखिएगा, एक एक क्वेश्चन को कमेंट करके बताइएगा कि इस पैंतीस प्रश्न में से आप लोगों का कितना सही हुआ है। तो चलिए इस वीडियो को शानदार तरीका से शुरुआत करते हैं। बट उससे पहले यदि आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो अभी मत कीजिए। आपको अगर वीडियो पसंद आए तो लास्ट में जाकर के इस वीडियो को लाइक कीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा और साथ में बेल आइकन को भी दबाना मत भूलिएगा। लेकिन अभी हमारे चैनल को सब्सक्राइब मत कीजिए। तो चलिए शुरुआत करते हैं पहले क्वेश्चन की ओर। दोस्तों, यह Bihar board tenth social science objective question answer जो है ना, वो बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन मैं आप लोगों को इस वीडियो में बताने वाला हूँ। पहला क्वेश्चन जो है ना, वो ये है कि अंकोर वाट के मंदिर का निर्माण किस शासक के द्वारा करवाया गया। अंकोर वाट का जो मंदिर था ना, वह किस शासक के द्वारा जो था करवाया गया था। तो दोस्तों मैं आप लोगों को बता दूं, यहाँ पे ऑप्शन दिया गया है दोस्तों, सूर्यवर्मन द्वितीय, नरोम नरोदोम सिंहानौक, कुआंग, इनमें से कोई नहीं। तो दोस्तों इसका जो राइट आंसर होगा ना, वह होगा सूर्यवर्मन द्वितीय, यानी कि ऑप्शन ए इसका बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा। और हाँ, मैं एक बात और आप लोगों को बता दूं, अगर इसका पीडीएफ आप लोगों को चाहिए तो नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में जाइए, टेलीग्राम का लिंक है, उसको ज्वाइन कर लीजिए, आप लोगों को पीडीएफ बिल्कुल फ्री में मिल जाएगा। और हाँ दोस्तों, नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मैट्रिक विद्यार्थी दो हज़ार बीस दो हज़ार बाईस करके जो है ना, वह ग्रुप का लिंक है, उसमें भी आप चाहे तो ज्वाइन हो सकते हैं, क्योंकि मैं टेलीग्राम और उस व्हाट्सएप ग्रुप पर रोज़ाना अपडेटेड रहता हूं, ताकि किसी भी प्रकार का कोई शिक्षा से संबंधित इन्फॉर्मेशन आता है तो मैं आप लोगों को वहाँ पे सबसे पहले बताता हूँ, ठीक है। दूसरा क्वेश्चन हमारे पास दिया गया है, अंकोर वाट का मंदिर कहाँ स्थित है। ऑप्शन ए दिया गया है वियतनाम, थाईलैंड, लाओस या कंबोडिया। तो दोस्तों अंकोर वाट का जो मंदिर है ना, वह आपको कंबोडिया में स्थित है, ठीक है, इसलिए इस क्वेश्चन का राइट आंसर ऑप्शन डी बिल्कुल सही हो जाएगा, ठीक है। बढ़ते हैं थर्ड नंबर क्वेश्चन की ओर। तीसरा नंबर क्वेश्चन दिया गया है, जिनेवा समझौता कब हुआ। जिनेवा समझौता जो था ना, वह कब हुआ दोस्तों। ऑप्शन है उन्नीस सौ छियालीस, उन्नीस सौ पचास, उन्नीस सौ चौवन, उन्नीस सौ छप्पन। तो इस क्वेश्चन का जो राइट आंसर होगा ना, जिनेवा समझौता उन्नीस सौ चौवन को हुआ था, इसलिए इस क्वेश्चन का राइट आंसर ऑप्शन सी बिल्कुल सही हो जाएगा, ठीक है दोस्तों। बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर फोर की ओर। फोर्थ नंबर क्वेश्चन दिया गया है दोस्तों, वियतनाम में स्कॉलर्स रिवोल्ट किसके विरुद्ध हुआ था? वियतनाम में जो युद्ध हुआ था ना, वह स्कॉलर्स रिवोल्ट के लिए तो किसके विरुद्ध हुआ था यह आपको बताना है। तो इस क्वेश्चन का जो राइट आंसर होगा, पहले चार ऑप्शन को देख लेते हैं। सरकारी नौकरी से वंचित करने के विरुद्ध ये युद्ध हुआ था। दूसरा ऑप्शन दिया गया है उच्च शैक्षणिक संस्थाओं में प्रवेश के विरुद्ध ये युद्ध हुआ था। तीसरा ऑप्शन दिया गया है प्रेस पर लगाए गए प्रतिबंध के विरुद्ध हुआ था, या फिर ईसाई धर्म प्रचार के विरुद्ध ये युद्ध हुआ था। वियतनाम में स्कॉलर्स रिवोल्ट जो था ना, वह आपका दोस्तों ईसाई धर्म प्रचार के विरुद्ध युद्ध हुआ था। इसलिए इस क्वेश्चन का जो राइट आंसर होगा ना, वह ऑप्शन डी बिल्कुल सही हो जाएगा। ठीक है, बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर फाइव की ओर। फाइव नंबर क्वेश्चन है दोस्तों, वियत मिन्ह की स्थापना किसने की थी? वियत मिन्ह, वियत मिन्ह की स्थापना जो था ना वह किसने किया था? ऑप्शन ए दिया है बाओदाई, हो ची मिन्ह, फान बो चाउ, कुआंग दे। यानी वियत मिन्ह की जो स्थापना थी ना उसे दोस्तों हो ची मिन्ह ने किया था। इसलिए इस क्वेश्चन का राइट आंसर जो होगा वह ऑप्शन बी बिल्कुल सही हो जाएगा। ठीक है, बढ़ते हैं सिक्स नंबर क्वेश्चन की ओर। सिक्स नंबर क्वेश्चन बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ध्यान से देखिएगा। हिंद चीन में कौन देश सम्मिलित नहीं था? हिंद चीन में, हिंद चीन में कौन देश सम्मिलित नहीं था? ऑप्शन ए दिया गया है वियतनाम, ऑप्शन बी है लाओस, ऑप्शन सी है चीन, ऑप्शन डी है कंबोडिया। तो दोस्तों हिंद चीन में जो था ना वह चीन एक ऐसा देश था जो शामिल नहीं था हिंद चीन में, इसलिए इस क्वेश्चन का राइट आंसर ऑप्शन सी बिल्कुल सही हो जाएगा। बढ़ते हैं सेवन नंबर क्वेश्चन की ओर, जो कि बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। सेवन नंबर क्वेश्चन है, वियतनाम युद्ध की समाप्ति किस अमेरिकी राष्ट्रपति के समय में हुई? वियतनाम युद्ध की समाप्ति किस अमेरिकी राष्ट्रपति के समय में हुई? ऑप्शन दिया गया है George Washington, George Bush, F D Roosevelt, R Nixon. इस क्वेश्चन का जो राइट आंसर होगा ना, वियतनाम युद्ध की समाप्ति दोस्तों आर निक्सन अमेरिकी राष्ट्रपति के समय में हुई, इसलिए इस क्वेश्चन का राइट आंसर ऑप्शन डी बिल्कुल सही हो जाएगा। बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर एट की ओर। एट नंबर क्वेश्चन दिया गया है, ध्यान से देखिएगा, आपको पूरी बातें समझ में आ जाएगा दोस्तों। एक सेकेंड, ब्रश ले लेते हैं, ब्रश हट गया था। क्वेश्चन नंबर एट है, लाल खमेर सेना का गठन किसने किया था? ऑप्शन ए है कैप्टन कंगाली ने, ऑप्शन बी है सिंहानुक ने, ऑप्शन सी है पोल पोट ने, हेंग सामरिन ने। यानी कि दोस्तों लाल खमेर सेना का जो गठन था ना उसे सिंहानुक ने किया था, इसलिए इस क्वेश्चन का राइट आंसर ऑप्शन बी बिल्कुल सही हो जाएगा। ठीक है, बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर नाइन नंबर क्वेश्चन की ओर। नाइन्थ नंबर क्वेश्चन दिया गया है, कहता है यहाँ पे गौर फरमाइएगा। नाइन नंबर क्वेश्चन है, नियोलियो हकसत यानी कि एन एल एच एस किसकी राजनीतिक पार्टी थी? यानी क्या है दोस्तों, एन है, एल है, एच है और एस है। एन एल एच एस जो है ना वह नियोली हकसत किसकी किसकी राजनीति पार्टी थी, ये आपको बताना है। बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है दोस्तों। पहला ऑप्शन है वियत मिन्ह की, वियत कांग की, पाथेट लाओ की और जनरल लाओन की। तो दोस्तों इस क्वेश्चन का जो राइट आंसर हो जाएगा ना वह होगा पाथलेट लाओ की, यानी कि ऑप्शन सी इस क्वेश्चन का राइट आंसर बिल्कुल सही हो जाएगा। बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर दस की ओर। दस नंबर क्वेश्चन है, वियतनाम लोकतांत्रिक गणराज्य की स्थापना किस वर्ष हुई? वियतनाम लोकतांत्रिक गणराज्य की जो स्थापना थी ना वह किस वर्ष हुई? ऑप्शन है 1930 में, 1942 में, 1944 में या फिर 1945 में। तो दोस्तों इस क्वेश्चन का राइट आंसर होगा वियतनाम लोकतांत्रिक गणराज्य की जो स्थापना थी ना वह 1945 ईस्वी में की गई थी, इसलिए इस क्वेश्चन का राइट आंसर ऑप्शन डी बिल्कुल सही हो जाएगा। काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ध्यान से याद कर लीजिएगा, अच्छे से याद कर लीजिएगा। ग्यारह नंबर क्वेश्चन दिया गया है, कंपूचिया का पुराना नाम क्या था? कंपूचिया, कंपूचिया का पुराना नाम क्या था? ऑप्शन ए है लाओस, वियतनाम, कंबोडिया या इंडोनेशिया। तो मैं आपको बता दूं कंपूचिया का पुराना नाम जो था ना वह कंबोडिया था, यानी कि ऑप्शन सी इसका बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा। चैप्टर वन और टू यदि आप लोग itihas का नहीं देखे हैं तो नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में जाकर आप लोग देख सकते हैं। मैं चैप्टर वाइज आप लोगों को ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन सारे सब्जेक्ट का करा रहा हूं और मॉडल का भी सीरीज़ ला रहा हूं। सब्जेक्टिव क्वेश्चन के लिए साइंस का मैं टॉपिक वाइज आप लोगों को वीडियो प्रोवाइड कर दिया हूं, सबका प्लेलिस्ट में जाकर आप लोग देख सकते हैं। ठीक है दोस्तों, चलिए बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर बारह नंबर क्वेश्चन की ओर। बारह नंबर क्वेश्चन है, हिंद चीन किसके अधीन था? ऑप्शन ए है फ्रांस, ब्रिटेन, स्पेन, अमेरिका। तो हिंद चीन जो था ना वह दोस्तों फ्रांस के अधीन था, इसलिए इस क्वेश्चन का राइट आंसर ऑप्शन ए बिल्कुल सही हो जाएगा। बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर तेरह की ओर। तेरह नंबर क्वेश्चन है, हिंद चीन क्षेत्र में कौन से देश आते हैं? हिंद चीन क्षेत्र में कौन से देश आते हैं? ऑप्शन ए है चीन, वियतनाम, लाओस। ऑप्शन बी है हिंद चीन वियतनाम लाओस। ऑप्शन सी है Cambodia Vietnam Laos. Option D है कंबोडिया वियतनाम थाईलैंड। तो दोस्तों मैं आपको बता दूं ये क्वेश्चन बहुत ही इंपॉर्टेंट है। हिंद चीन क्षेत्र में कंबोडिया वियतनाम लाओस देश आते हैं, इसलिए इस क्वेश्चन का राइट आंसर जो है ना वह ऑप्शन सी बिल्कुल सही हो जाएगा। बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर चौदह की ओर। चौदह नंबर क्वेश्चन काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ध्यान दीजिएगा। हिंद चीन में बसने वाले फ्रांसीसी कहे जाते थे। ऑप्शन ए है फ्रांसीसी, शासक वर्ग, कोलोन या फिर जनरल। तो दोस्तों हिंद चीन में बसने वाले फ्रांसीसी जो कहे जाते थे ना, वह कोलोन कहे जाते थे, यानी कि ऑप्शन सी इसका बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा। बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर पंद्रह नंबर क्वेश्चन की ओर। पंद्रह नंबर क्वेश्चन है, फ्रेंच इंडो चाइना की स्थापना किस वर्ष की गई? फ्रेंच इंडो चाइना की स्थापना जो है ना दोस्तों किस वर्ष की गई? ऑप्शन ए है 1802 में, अठारह सौ अंठावन में, अठारह सौ तिरासी में, अठारह सौ सतासी में। इस क्वेश्चन का जो राइट आंसर होगा ना, फ्रेंच इंडो चाइना की स्थापना अठारह सौ सतासी ईस्वी में की गई थी। ठीक है, काफ़ी वीवीआई क्वेश्चन है। बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर सोलह की ओर। सोलह नंबर क्वेश्चन है, इंडो चाइना किस देश का उपनिवेश था? इंडो चाइना किस देश का उपनिवेश था? ऑप्शन है अमेरिका, फ्रांस, इंग्लैंड, जापान। तो दोस्तों इंडो चाइना किस देश का उपनिवेश था? तो इसका जो राइट आंसर होगा ना वह हो जाएगा फ्रांस, यानी कि ऑप्शन बी इसका बिल्कुल सही हो जाएगा। बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर सत्रह की ओर। सत्रह नंबर क्वेश्चन दिया गया है, हो ची मिन्ह का शाब्दिक अर्थ है। हो ची मिन्ह का शाब्दिक अर्थ है, ऑप्शन ए है मसीहा, क्रांतिकारी, पथ प्रदर्शक, इनमें से कोई नहीं। तो दोस्तों मैं आपको बता दूं, हो ची मिन्ह का शाब्दिक जो अर्थ होता है ना वह होता है पथ प्रदर्शक, यानी कि ऑप्शन सी बिल्कुल सही हो जाएगा। बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर अठारह की ओर। काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ध्यान से देख लीजिए। अठारह नंबर क्वेश्चन है, मार्च 1946 में फ्रांस एवं वियतनाम के बीच होने वाला समझौता किस नाम से जाना जाता है? यहाँ पे है नहीं दिया गया है। मार्च 1946 में फ्रांस एवं वियतनाम के बीच होने वाला समझौता किस नाम से जाना जाता है? तो ऑप्शन दिया गया है जिनेवा समझौता, हनोई समझौता, पेरिस समझौता या फिर धर्मनिरपेक्ष समझौता। तो मैं आपको बता दूं कि दोस्तों मार्च 1946 में यानी कि फ्रांस एवं वियतनाम के बीच होने वाला जो समझौता था ना वह आपका हनोई समझौता था। ठीक है, तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर ऑप्शन बी बिल्कुल सही हो जाएगा। बढ़ते हैं 19 नंबर क्वेश्चन की ओर। 19 नंबर क्वेश्चन है, माइली गांव की घटना कहाँ हुई थी? माइली गांव की जो घटना थी ना वह कहाँ हुई थी? ऑप्शन ए है लाओस, दक्षिणी वियतनाम, उत्तरी वियतनाम या फिर कंबोडिया। माइली गांव की घटना कहाँ हुई थी ये मैं आपको बता दूं तो दोस्तों दक्षिणी वियतनाम में हुई थी, इसलिए इस क्वेश्चन का राइट आंसर ऑप्शन बी बिल्कुल सही हो जाएगा। बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर 20 की ओर। 20 नंबर क्वेश्चन काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है आपके एग्जाम की दृष्टिकोण से। यदि आप 2022 में एग्जाम देने वाले हैं तो ये क्वेश्चन आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट है 10th क्लास के स्टूडेंट के लिए। ये itihas का चैप्टर नंबर 3 है जिसका नाम है हिंद चीन में राष्ट्रवादी आंदोलन, VVI ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन है दोस्तों। 20 नंबर क्वेश्चन है, the history of the loss of Vietnam किसने लिखा? The history of the loss of Vietnam किसने लिखा? ऑप्शन ए है हो ची मिन्ह, फान बो चाउ, कुआंग या फिर त्रियु।
तो दोस्तों इस क्वेश्चन का जो राइट आंसर होगा ना वह होगा फान बो चाऊ, यानी कि the history of the Laos of Vietnam जो है ना फान बो चाऊ ने लिखा था, इसलिए इस क्वेश्चन का राइट आंसर ऑप्शन बी बिल्कुल सही हो जाएगा। बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 21 की ओर। 21 नंबर क्वेश्चन काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ध्यान से देख लीजिए। 21 नंबर क्वेश्चन है, वियतनामी कम्युनिस्ट पार्टी के संस्थापक कौन थे? वियतनामी कम्युनिस्ट पार्टी के संस्थापक कौन थे? ऑप्शन ए है हो ची मिन्ह, न्योन आन, राजा फुत्से, हो इन फुसो। तो दोस्तों वियतनामी कम्युनिस्ट पार्टी के जो संस्थापक थे ना वह थे हो ची मिन्ह, यानी कि इस क्वेश्चन का राइट आंसर ऑप्शन ए बिल्कुल सही हो जाएगा। बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 22 की ओर। काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। 22 नंबर क्वेश्चन है, स्कॉलर्स रिवोल्ट कब हुआ? स्कॉलर्स रिवोल्ट जो था ना वह कब हुआ? ऑप्शन ए है अठारह सौ अड़सठ ईस्वी में, अठारह सौ सड़सठ ईस्वी में, अठारह सौ उनहत्तर ईस्वी में या फिर अठारह सौ सत्तर ईस्वी में। तो इस क्वेश्चन का स्कॉलर्स रिवोल्ट जो हुआ था ना वह हुआ था आपका अठारह सौ अड़सठ ईस्वी में, इसलिए इस क्वेश्चन का जो राइट आंसर होगा वह ऑप्शन ए बिल्कुल सही हो जाएगा। बढ़ते नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर तेईस की ओर। तेईस नंबर क्वेश्चन दिया गया है, माइली गांव हत्याकांड का जिम्मेदार कौन सा देश था? माइली गांव हत्याकांड का जिम्मेदार जो था ना वह कौन सा देश था? ऑप्शन है चीन, वियतनाम, जापान या फिर अमेरिका। तो दोस्तों माइली गांव हत्याकांड का जो जिम्मेदार था ना वह था अमेरिका। ठीक है, माइली गांव हत्याकांड का जिम्मेदार अमेरिका था, इसलिए इस क्वेश्चन का राइट आंसर ऑप्शन डी बिल्कुल सही हो जाएगा। बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 24 की ओर। 24 नंबर क्वेश्चन काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, अंकोर वाट में किस हिंदू देवता का मंदिर है? अंकोर वाट में किस हिंदू देवता का मंदिर है? ऑप्शन ए है विष्णु, ब्रह्मा, विष्णु, ब्रह्मा, शिव या फिर इंद्र। तो मैं आपको बता दूं इस क्वेश्चन का जो राइट आंसर होगा ना, अंकोर वाट मंदिर में जो है ना वह आपको विष्णु देवता का, अ, विष्णु देवता का मंदिर है अंकोर वाट में। किस हिंदू देवता का मंदिर है? तो विष्णु देवता का, इसलिए इस क्वेश्चन का राइट आंसर ऑप्शन ए बिल्कुल सही हो जाएगा। बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 25 की ओर। 25 नंबर क्वेश्चन दिया गया है, वियतनाम में टोंकिन फ्री स्कूल की स्थापना कब हुई थी? वियतनाम में टोंकिन फ्री स्कूल की जो स्थापना हुई थी ना वह कब हुई थी? ऑप्शन ए है 1907 में, 1908 में, 1910 में या फिर 1911 में। तो इस क्वेश्चन का जो राइट आंसर होगा ना वह होगा आपको 1907 में दोस्तों, यानी कि वियतनाम में टोंकिन फ्री स्कूल की स्थापना 1907 में की गई थी, इसलिए इस क्वेश्चन का राइट आंसर ऑप्शन ए बिल्कुल सही हो जाएगा। बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 26 की ओर। 26 नंबर क्वेश्चन है, होआ हाओ आंदोलन के नेता कौन थे? होआ हाओ आंदोलन के नेता कौन थे? ऑप्शन ए है फान बोचाऊ, हु इन फुसो कुआंग, बाओ दाई। तो दोस्तों 26 नंबर क्वेश्चन काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। होआ हाओ आंदोलन के नेता वह हो इन फूसो थे। कई बार आपके एग्जाम में ये क्वेश्चन पूछे गए हैं, ये इसलिए ये काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ध्यान से देख लीजिएगा। और कितना उत्तर आपका सही होता है इन 35 प्रश्नों में आप लोग मुझे कमेंट करके ज़रूर बताना। 27 नंबर क्वेश्चन है, अनामी दल की स्थापना किसने की थी? अनामी दल की जो स्थापना थी ना वह किसने की थी? ऑप्शन है ऑन गुएन आई ने, फान बो चाओ ने, फान चू त्रिन्ह ने या फिर हो ची मिन्ह ने। तो दोस्तों मैं आपको बता दूं इसका जो राइट आंसर होगा, अनामी दल की स्थापना किसने की, तो ओ ओन गुएन ने की, ओन गुएन ने की। यानी कि इस क्वेश्चन का राइट आंसर ऑप्शन ए बिल्कुल सही हो जाएगा। बढ़ते हैं 28 नंबर क्वेश्चन की ओर। 28 नंबर क्वेश्चन काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। पहला टेलीविज़न युद्ध किसे कहा गया? पहला टेलीविज़न, टेलीविज़न युद्ध, पहला टेलीविज़न युद्ध जो था ना वह किसे कहा गया? ऑप्शन ए है रूसी जापानी युद्ध को, या वियतनामी युद्ध को, रूस अफगानिस्तान युद्ध को, या फिर कोरियाई युद्ध को। तो दोस्तों इस क्वेश्चन का जो राइट आंसर होगा ना वह क्या होगा? पहला टेलीविज़न युद्ध जो है ना वह वियतनामी युद्ध को कहा गया, इसलिए इस क्वेश्चन का राइट आंसर ऑप्शन बी बिल्कुल सही हो जाएगा। बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर 29 नंबर क्वेश्चन की ओर, जो काफ़ी इंपॉर्टेंट है। एक एक क्वेश्चन को गौर फरमाइएगा और एक एक क्वेश्चन को आप लोग मुझे बताइएगा कितना क्वेश्चन का आप लोगों ने सही सही जवाब दे पाया। 29 नंबर क्वेश्चन है, किसकी अध्यक्षता में वियतनाम में लोकतांत्रिक गणराज्य की स्थापना की गई थी? किसकी अध्यक्षता में वियतनाम में लोकतांत्रिक गणराज्य की स्थापना की गई थी? ऑप्शन ए है माओ माओ से तुंग ने, नेपोलियन तृतीय, कन्फ्यूशियस, हो ची मिन्ह। किसकी अध्यक्षता में? तो दोस्तों ऑप्शन दिया गया है यहाँ चार ऑप्शन, और सारे ऑप्शंस इस तरह से दिए गए हैं कि ताकि आप कंफ्यूज हो जाएं। तो दोस्तों मैं आपको बता दूं कि हो ची मिन्ह में, हो ची मिन्ह की अध्यक्षता में वियतनामी में लोकतांत्रिक गणराज्य की स्थापना की गई थी, इसलिए इस क्वेश्चन का राइट आंसर ऑप्शन डी बिल्कुल सही हो जाएगा। 10th class social science का ऑब्जेक्टिव टाइप क्वेश्चन आंसर 2022 के लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट है। एक एक क्वेश्चन को ध्यान से देख लीजिएगा, सारे क्वेश्चन आपके एग्जाम में सेलेक्टेड क्वेश्चन है। 30 नंबर क्वेश्चन है, वियतनामी राष्ट्रीयता के जनक कौन थे? ऑप्शन ए है फान बो चाउ, वाओ दाई, क्वांग दे, हो ची मिन्ह। तो मैं आपको बता दूं क्वेश्चन नंबर 30 जो है ना वह काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है और वियतनामी राष्ट्रीयता के जो जनक थे ना वह आपका हो ची मिन्ह थे, इसलिए इस क्वेश्चन का जो राइट आंसर होगा ना वह ऑप्शन डी बिल्कुल सही हो जाएगा। बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 31 नंबर क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। 31 नंबर क्वेश्चन दिया गया है, किस प्रसिद्ध दार्शनिक ने एक अदालत लगाकर अमेरिका को वियतनाम के युद्ध के लिए दोषी करार दिया? किस प्रसिद्ध दार्शनिक ने एक अदालत लगाकर अमेरिका को वियतनाम युद्ध के लिए दोषी करार दिया? ऑप्शन ए है रसेल, हो ची मिन्ह, नरोत्तम सिंहानोक या फिर रूसो। तो दोस्तों मैं आपको बता दूं ये 31 नंबर क्वेश्चन काफ़ी इंपॉर्टेंट है और इस क्वेश्चन को ध्यान से देख लीजिएगा। यानी कि रसेल प्रसिद्ध दार्शनिक ने एक अदालत लगाकर अमेरिका को वियतनाम युद्ध के लिए दोषी करार दिया, यानी कि ऑप्शन ए बिल्कुल सही हो जाएगा। बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 32 की ओर। काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ध्यान से देखिएगा। वियतनाम में कोलोन किन्हें कहा जाता था? वियतनाम में कोलोन जो है ना वह किन्हें कहा जाता था? विद्यार्थियों को, सैनिकों को, फ्रांसीसी नागरिकों को या चीनी नागरिकों को? तो मैं आपको बता दूं वियतनाम में कोलोन जो है ना वह फ्रांसीसी नागरिकों को कहा जाता था, इसलिए इस क्वेश्चन का राइट आंसर ऑप्शन सी बिल्कुल सही हो जाएगा। बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 33 की ओर। 33 नंबर क्वेश्चन काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। कोलोन कौन थे? कोलोन कौन थे? ऑप्शन ए है फ्रांस के राजा, वियतनाम के राजा, अमेरिकी शासक या वियतनाम में रहने वाले फ्रांसीसी नागरिक। तो दोस्तों क्वेश्चन नंबर 33 का जो राइट आंसर होगा ना वह बहुत ही इंपॉर्टेंट ये क्वेश्चन है और इस क्वेश्चन का जो राइट आंसर होगा ना वह होगा वियतनाम में रहने वाले फ्रांसीसी नागरिक थे कोलोन। कोलोन कौन थे? वियतनाम में रहने वाले फ्रांसीसी नागरिक थे, इसलिए इस क्वेश्चन का राइट आंसर ऑप्शन डी बिल्कुल सही हो जाएगा। बढ़ते हैं आज के सेकंड लास्ट क्वेश्चन की ओर। 34 नंबर क्वेश्चन है, हो ची मिन्ह का दूसरा नाम क्या था? हो ची मिन्ह का दूसरा नाम क्या था? ऑप्शन ए है फान बो चाओ, फाम चू मिंट, न्यूमेन आई कवोक, लियोंग किचागो। यानी कि इस क्वेश्चन का जो राइट आंसर होगा हो ची मिन्ह का दूसरा नाम न्यूमेन आई कोवोक था। ऑप्शन सी इस क्वेश्चन का बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा। बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 35 की ओर। 35 नंबर क्वेश्चन है, वियतनाम के स्वतंत्रता की घोषणा कब की गई थी? ऑप्शन ए है 1 सितंबर 1944 ईस्वी में, दो सितंबर, 2 सितंबर 1945 ईस्वी में, 3 सितंबर 1946 ईस्वी में, 4 सितंबर 1947 ईस्वी में। तो दोस्तों मैं आपको बता दूं कि क्वेश्चन नंबर 35 जो है ना वह काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है और शानदार क्वेश्चन है और आज का लास्ट क्वेश्चन है। वियतनाम के स्वतंत्रता की घोषणा जो है ना वह आपको 2 सितंबर 1945 ईस्वी में किया गया था, यानी कि की गई थी। ठीक है, तो दोस्तों ये 35 क्वेश्चन में आप लोगों ने कितने क्वेश्चन का सही सही जवाब दे पाए? आप लोग मुझे कमेंट करके ज़रूर बताना। मैं आप लोगों को इसका नेक्स्ट वीडियो यानी कि चैप्टर नंबर फोर history का, जो कि 10th क्लास के लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट है, मैं आप लोगों के लिए तुरंत बना करके लाऊंगा। अगर आप इतना क्वेश्चन कर लेते हैं ना तो चैप्टर थ्री, चैप्टर थ्री में, itihas के चैप्टर थ्री में आपको कहीं कोई दिक्कत नहीं होगा, सारे क्वेश्चन को आप अटेंड कर पाएंगे। अगर आपको इसका पीडीएफ इसी तरह से चाहिए तो नीचे कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताना और नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में जाइए, टेलीग्राम और व्हाट्सएप ग्रुप का लिंक है, उसको ज्वाइन कर लीजिए, आपको इसका पीडीएफ बिल्कुल फ्री में मिल जाएगा। अगर कहीं कोई दिक्कत होता है तो कमेंट करके आप मुझे ज़रूर बताना, मैं आपके कमेंट को पढ़ता हूँ। आप मुझे इंस्टाग्राम पे भी फॉलो कर सकते हैं, मेरा इंस्टाग्राम आईडी है सूरज कुमार दी बेस्ट। आप इंस्टाग्राम में जाके सर्च कीजिएगा सूरज कुमार दी बेस्ट, मेरा आपको इंस्टाग्राम आईडी मिल जाएगा, आप वहां पे मुझे चाहे तो फॉलो कर सकते हैं। तो उम्मीद करता हूं कि मेरी बातें आपको समझ में आया होगा। वीडियो पसंद आया हो तो लाइक करिए, चैनल पर नए आए हो तो सब्सक्राइब कर लें, और ताकि जब भी मैं वीडियो को अपलोड करूं तो सबसे पहले नोटिफिकेशन आपके पास पहुंच जाए। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।